कि दलित बिरोधी कौन है दलित बिरोधी मानसिक्ता कौन रखता है कौन नहीं चाहता है कि दलित का बेटा बिहार का नेतित्व करे किस के दबाओ में 12 जनपत को खाली कराया गया और खाली ही नहीं कराया गया स्वरगे राम बिलास पासवान जी के चित्र को और सम्मिधान बावा साहे भीम राव अंबेद करके मूर्ती को किस ने खंडित किया भारतिये जनता पाटी बिहार में रिण भीहीन है और बिहार की बरबादी में जितना जनता दल उनाइटेट भागेदार है उतने ही हिस्सेदार भारतिये जनता पाटी भी है यहाँ पर जब इनके महिला बिधायक को मुख मंत्री द्वारा जब अपमानित सब्द बोले जाते हैं तो इनके बिधायक और मंत्रियों को साफ सुन जाता है बिहार की बहु को जिस तरीके से बेज़त किया गया दिल्ली में और बेज़त करने वाले लोग कौन थे बारत सरकार की संपदा बिभाग फोर् जाता है बिहार की तेरा कुड़वाम और बोचहां की महान जनता क्या या भूल सकती है कि हमारे स्वर्गे सथापक पद्भूसन देश के दूसरे अंबेदकर राम विलास पासवान जी के परिवार को किसने बेज़त किया है हमारी पाटी आपने तोड़ दिया परिवार तो पूरे बिहार का अपमान था और यहाँ पूरे बिहार की जनता देखी है समय आने पर वोट की चोट से इसका भी बदला जनता लेगी सत्ता परिवर्तन हम लोग नहीं कर देंगे बिहार में तब तक हम लोग चैन से बैठने वाले नहीं हैं और साजिसन चुकि हमारे नेता अल्रेडी पहले ही 12 जनपत को खाली कर रहे थे लेकिन इनको आस्वासन दे के रोका गया और रोकने के पीछे अब देखने से लगता है कि बेईज़त करने की एक जो रणनीती थी वह किसी दवाव में थी और प्रधान मंत्री जी नीती आयो की रिपोर्ट जब जारी करते ह तो बिहार में गठमंदन भारती जनता पाटी और जनता दल उनाइटेट का है यहां पर लगातार महिलाओं का अपमान हो रहा है लड़कियों का बलतकार हो रहा है दलित महिलाओं का बलतकार हो रहा है बैंक डकैती हो रही है चिंताई हो रही है लूट हो रही है हत्या बेर जारों लोगर मरे थे उसके लिए जिम्मेवार और जबाब दे यहां के स्वास्त मंतरी और यहां के मुख मंतरी थे देखिए चिराग पास्वान का बंगला खाली करया जा चुका है इस मौके पर आज जिस तरह से स्याम रजक गए क्यास कुछ और लगाए दिया रहे थे कि क्या राश्टी जनता दल और चिराग पास्वान की बीच में कोई नई समिक्रन की तयारी होगी इन सभी मुद्धों प स्याम रजक जी का जाना क्या संदेश से अपलोगता है नई देखें स्याम रजक जी तो पूरु मंत्री रहे राश्टी जनता दल के वरिष्ट नेता है और साथ में दलित विचारक भी है और हमारे स्वर्गिय संस्थापक पद्न भूशन देश के दूसरे अंबेदकर स्री जन्पत में जिस तरीके से मकान को खाली कराया गया उस तरीके पर उन्होंने दुख व्यक्त किया और बिहार के वो तमाम नेता जो दलिये राजनीत से उपर उठकर इस तरीके की भरसना की इसी सब विस्यों पर बात हुआ इसमें राजनेतिक कोई विचार नहीं थे हमारे नेता आदरने चिराग पासवान जी ने असपश्ट कर दिया है कि यह राजनीतिक मुलाकात नहीं थे राम जी का हनुमान का अलग होना क्या संदेज देता है कोई अलग करवाया गया है किसी को दारा या फिर खुद अलग हुए है भारतिये जंता पाटी किसी के दबाव में आप और इनके सिर्स नेताओं के द्वारा हमारे नेता आदरने चिराग पासवान जी को बुलाकर आश्वासंद दिया गया कि आपके 12 जनपत को खाली नहीं कराई जाएगा और साजिसन कुकि हमारे नेता ओल्लेडी पहले ही 12 जनपत को खाली कर रहे थे लेकिन इनको आश् लगता है कि बेईज़त करने की एक जो रणनीती थी वह किसी दबाव में थी यह तो देखें हमारे पास तो CID, CBI और RAW तो है नहीं कि हम बता सकें लेकिन उन्हीं लोगों के दबाव में होगी जिसके बिरोध में लोक जन सक्ति पाटी राम बिलास रात दिन बिहार के हर जिले में जाती है और जन समवाद करती है तो कहीं न कहीं उसके दबाव का असर भारतिय जनता पाटी के सीस नेता भी उस दबाव में आये और बाबा सहय भीम राव अंबेदकर की मूर्ती और हमारे संस्थापक स्वरगे राम बिलास पासवान जी के चित्र को जिस तरीके से रौंदा गया और बिहार की बहु स्वरगे राम बिलास पासवान जी की धर्म पतनी अधरने चिराग पासवान इनकी बहन और पूरे परिवार को सड़क पर लाकर जिस तरीके से खड़ा कर दिया गया, उससे पूरा देश और बिहार के तेरा कोड़ अवाम दुखी है, चिंतित है और गुसे में है। लंका ढाने की कोई रनितीत बना रहे हैं। जन्ता पाटी उर जन्ता दलियूनाइटेट का हैं। यहां पर लगातार महिलाओं का अपमान हो रहा है, लड़कियों का बलतकार हो रहा है, बैंक डकैती हो रही है, छिंतओ रही है, लूट हो रही है, हत्या बेरुजगारी अपने चरम पर है। अगर इन सब बिस्यों को लेकर आधरनिय चिराग पासवान जी सड़क पर उतरते हैं तो किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। विधायक और मंत्रियों को साप सूंग जाता है बिहार में अगर COVID के समय में अगर हज्जारों लोग मरे थे उसके लिए जिम्मेवार और जबाप दे यहा के स्वास्ट मंत्री और यहां के मुक्क मंत्री थे तो देखिए हम लोग बराबर कहते हैं कि बिहार में अगर पे लोग बैठे हैं यही जिम्मवार हैं जवाबदे भी यही हैं तो बिहार में कुवेवस्था का जो राज है जिसको हम लोग बराबर हम लोग बिरोध करते हैं तो किसी को कम किसी को ज्यादा ये कोई मापदन नहीं है लेकिन यहां पर कानून बिवस्था नहीं है यहां पर रोजगार नहीं है, यहाँ पर सिक्षा और स्वास्त नहीं है इन सब विस्यों को लेकर लोक जन सकती पाटी राम बिलास बिहार के अनटीसो जिला में संगर्स कर रही है और हम हमारी पाटी आपने तोड़ दिया, परिवार तोड़ दिया बंगला छिन लिया आप हर चीज ले सकते हैं लेकिन हमारा मान और स्वाभिमान को आप कुचल नहीं सकते हैं बारा जनपत को खाली कराने के तरीके में पूरे बिहार का अपमान था और यह पूरे बिहार की जनता देखी है समय आने पर वोट की चोट से इसका भी बदला जनता लेगी और जनता के एक एक विषय को हम लोग सनख से लेकर संसथ तक उठाते रहेंगे हमारे नेता उठाते रहेंगे और जब दोजार चोबिश के चुनाओं आएँगे उस समय हमारे नेता देखेंगे की कि गठबंदन में बिहार का भविस्य है उस समय इसको तय किया जाएगा फिलहाल हम लोग बिहार में संघर्स पत पर लोग जन सक्ति पाटी राम बिलास रहेगी देखिए बिहार में लोकतंत्र नाम की चीज नहीं है यहाँ पर जो परत्यासी होते हैं इनको इन पर भी हमला होता है अभी हमारे स साल की बच्ची का जिस तरीके से बलातकार किया गया और उसके पिता के द्वारा जब न्याय मांगने के लिए मुक्ह मंत्री आवाज जा रहे हैं तब सुरक्षा कर्मी उनसे मारपिट कर रहे हैं एक 14 साल का बच्चा अपने पिता के न्याय के लिए आत्म हत्या कर लेता है बिहार के सबसे बड़े सपूत बावुबीर कुरसी के परपोत्र को यहां की प्रसासन हत्या कर देती है तो आप समझे कि यहां पर जो भी समाजिक लोग हैं और समाज के जागरुक प्रहरी हैं उनके जान पे बराबर खत्रा बना हुआ है मानिये मुख मंत्री को बिहार के बिहार के बिहार के बिहार से कुछ लेना देना नहीं है कोई मतलब नहीं है ना यहां के जो गठवंदन के सायोगी हैं उनको मतलब है यहां सिर्फ यह लोग सत्ता की मलाई खा रहे हैं और एक दूसरे का पीठ साल आ रहे हैं लेकिन लोक जन सक्ति पाटी सड़क से लेके संसत तक संघर्स करेगी, जब तक सत्ता परिवर्तन हम लोग नहीं कर देंगे बिहार में, तब तक हम लोग चैन से बैठने वाले नहीं है, अच्छे बोचहां में उप्छनाव चल रहे हैं, उस पर आप लिकों की क्या रनेती थी देखे बोचहां की महान जनता, यह सब देख रही है, बारा जनपत जिस तरीके से खाली कराया गया, पद्म भूशन स्वरगे राम बिलास पासवान जी की धर्म पतनी, उनके पुत्र चिराग पासवान, इनकी बहन, और इनके परिवार के अन्य सदस्यों को जिस तरीके से बेज़त करने का काम किया गया, इनकी पतनी बिहार की बहु, बिहार की बहु को जिस तरीके से बेज़त किया गया, दिल्ली में, और बेज़त करने वाले लोग कौन थे, भारत सरकार के संपदा बिभाग, फोर्स लेकर आती है, CRPF दिल्ली पुलिस, मैला पुलिस और हमारे स्वर्गे संस्थापक जिस बेड़ पर सोते थे उस बेड़ को रोंदाज जाता है बिहार की तेरा कुड़ अवाम और बोचहां की महान जनता क्या या भूल सकती है कि हमारे स्वर्गे संस्थापक पद्भूसन देश के दूसरे अंबेदकर राम बिलास पासवान जी के परिवार को किसने बेड़त किया है भोट की चोड़ बोचहां में जो मिलेगी उसको बेड़त करने वाले लोग भूलेंगे नहीं वहां की जनता जो है हमारे स्वर्गे संस्थापक पद्भूसन राम बिलास पासवान जी को चाहने वाले लोग हैं भगवान की तरह पूछते हैं और भगवान का जब तिरसकार और उनका जब अपमान होता है तो भक्त बरदास नहीं करेंगे इसका जबाब भोट से देंगे वोचहां में खेला होगा वोचहां की महान जनता किसको भोट करना है 12 नंबर जनपत की जो घटना है इसको ध्यान से देके और भूले नहीं कि दलित बिरोधी कौन है दलित बिरोधी मानसिक्ता कौन रखता है कौन नहीं चाहता है कि दलित का बेटा बिहार का नेतित्व करें किसके दबाव में 12 जनपत को खाली कराया गया और खाली ही नहीं कराया गया स्वरगे राम बिलास पासवान जी के चित्र को और सम्मिधान रचैता बावा साहे भीम राव अंबेद करके मूर्ती को किस ने खंडित किया रास्ता पर किस ने फेका किस के पुलिस ने फेका तो बिहार के बेटे का और बिहार की बहु का और सम्मिधान रचईता का जिसने अपमान किया हो बोचहा की महान जनता क्या उसको भोट करेगी या मूल प्रस्ण है इसका जवाब बोचहा की जनता को खोजना होगा तो जब तक सत्ता परिवर्तन नहीं कर देंगे हम लोग चैन से बैठने वाले लोग नहीं हम लोग ऐसा कहना है चंदन सिंग जो की लोग जन सकती पाटी राम विलास के प्रवक्ता है वहराल आपको हमारे वीडियो के सलगा आप अपनी परतिकरिया केमेंट बॉक्स में जरू करेंगे वाट